नमस्कार दोस्तों दोस्तों जैसे मैं अपने instagram ऐप पे जाता हूं और इस पे क्लिक करता हूं ना, तो दोस्तों जो मेरा instagram ऐप है यहाँ पे ओपन होता है और ऑटोमेटिक यहाँ पे बंद हो जाता है। और यहाँ पे दोस्तों एक पॉपअप शो होता है जिसमें लिखा हुआ होता है instagram keeps stopping, या दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आता है अनफॉर्चुनेटली instagram हैज स्टॉप। तो दोस्तों अगर आपके साथ भी problem आ रहा है ना, तो ये वीडियो केवल आपके लिए है। अगर आप भी अपने instagram को ओपन कर रहे हैं लेकिन instagram ओपन नहीं हो रहा है, कुछ इस प्रकार का बग यानी कुछ इस प्रकार का अगर पॉपअप शो हो रहा है, तो दोस्तों ये वीडियो केवल आपके लिए है। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी दे सकता हूं जो आपका problem है सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बात बताना चाहूंगा कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो इसी प्रकार की वीडियो पाने के लिए आप चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन आ रहा है उसे प्रेस करके ऑल वाले नोटिफिकेशन पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आपको अपने प्ले स्टोर में जाना होगा और प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों सिंपली आपको यहाँ पे सर्च करना होगा instagram. अब जैसे यहाँ पे instagram सर्च करते हैं, जो instagram ऐप है यहाँ पे आ जाएगा। सिंपली अगर दोस्तों आपके instagram में अपडेट आ रखा है तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पे दोस्तों एक ऑप्शन आपको मिल जाता है अपडेट का। सिंपली आपको अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसे अपडेट कर लेना होगा। अगर दोस्तों आपके instagram में अपडेट नहीं आया है तो आपको बैक आ जाना होगा, लेकिन दोस्तों अगर instagram में अपडेट आ रखा है तो सबसे पहले आपको इसे अपडेट कर लेना होगा, ठीक है। अब दोस्तों सिंपली आपको अपडेट करने के बाद आपको करना कुछ नहीं होगा। सिंपली आपको जो प्ले स्टोर है ना, इस पे आपको लॉन्ग प्रेस करना होगा और यहाँ पे प्रेस करने के बाद ऐप इन्फो में जाना होगा और ऐप इन्फो में जाने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपको ऐप इन्फो का ऑप्शन नहीं मिलता है तो सिंपली आपको जाना होगा सेटिंग में और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना होगा इंस्टॉल्ड ऐप या फिर मैनेज ऐप या ऐप मैनेजर, ठीक है। तो दोस्तों सिंपली आपको उस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको ऐप लिस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। अब जैसे यहाँ पे क्लिक कर देते हैं ना, तो आपके मोबाइल फोन में जितनी भी ऐप्स होंगी आ जाएंगी। और उसके बाद आपको करना क्या होगा, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा या फिर एक ऐप मिल जाएगा गूगल प्ले स्टोर का, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना होगा। अब इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है फोर्स स्टॉप का, तो इस पर आपको क्लिक करके ओके कर देना होगा। और ओके करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है क्लियर डाटा का, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा और क्लियर ऑल डाटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ओके कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों नीचे एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पे आपको ऐप परमिशन का, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। और ऐप परमिशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों जितना भी परमिशन होगा सभी को अलाउ कर देना होगा और फिर बैक आना होगा। और यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजर्स का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। और इस पर क्लिक करने के बाद मोबाइल डेटा ऑन होगा तो इसे ऑफ कर दीजिएगा और इसे ओके कर दीजिएगा। फिर से आपको रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजर पे क्लिक करके मोबाइल डेटा को ऑन करना है, फिर ओके कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको पूरा यहाँ पे क्लियर कट कर देना है और उसके बाद आपको अपने मोबाइल फोन को यहाँ पे दोस्तों एक मिनट के लिए स्विच ऑफ कर देना होगा। सिंपली आपको पावर ऑफ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसे स्विच ऑफ कर देना होगा।
उसके बाद दोस्तों एक से दो मिनट बाद सिंपली आपको अपने मोबाइल फोन को ओपन करना होगा। और उसके बाद आपको करना क्या होगा, यहाँ पे दोस्तों आपको जाना होगा instagram पे, जो instagram ऐप है यहाँ पे आ जाना होगा और यहाँ पे सिंपली आपको लॉन्ग प्रेस करना होगा। और यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करने के बाद एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप इन्फो का या फिर एप्लीकेशन डिटेल का, तो सिंपली आपको उस, उस पर क्लिक करना होगा। और उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों अगर ये ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलता है तो आपको फिर से आपको सेटिंग में जाना होगा और यहाँ पे इंस्टॉल्ड ऐप या फिर मैनेज ऐप में जाके फिर ऐप लिस्ट में जाना होगा और यहाँ पे सिंपली आपको सर्च कर लेना होगा instagram. अब जैसे आप instagram सर्च करेंगे तो instagram ऐप आ जाएगा, सिंपली आपके सामने वही इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे नीचे का ऑप्शन मिल जाता है ना, यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे होंगे क्लियर डाटा, तो इस पर आपको क्लिक करके क्लियर ऑल डाटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको क्लियर ऑल डाटा वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ओके करना होगा। और फिर से आपको ऐप परमिशन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना होगा। और दोस्तों यहाँ पे जितनी भी परमिशन होंगी सभी को अलाउ करना होगा। अब सभी परमिशन को अलाउ करने के बाद आपको बैक आना होगा और बैक आने के बाद यहाँ पे पूरा आपको क्लियर कट मार देना होगा। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको अपना जो instagram ऐप है इसको ओपन कर लेना होगा। और इसको ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने थोड़ा सा ये जो ऐप है यहाँ पे लोडिंग लेगा। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। सिंपली आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपना जो फ़ोन नंबर है या फिर आपका जो भी यूजर नेम है सिंपली आपको उसे डाल देना होगा। जैसे मैं अपने यूजर नेम को यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद सिंपली यहाँ पे आपको अपने पासवर्ड को फिल करके लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। अब जैसे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे हैं जो मेरा instagram है सक्सेसफुली चलने लगा। यहाँ पे दोस्तों कोई भी बग्स नहीं आ रहा है, ना instagram keeps stopping आ रहा है या फिर ना अनफॉर्चुनेटली instagram हैज स्टॉप का जो ऑप्शन था सब खत्म हो चुका है और बढ़िया से मेरा जो instagram ऐप है यहाँ पे चल रहा है। तो दोस्तों आप सभी को बताना चाहूंगा ना, अगर आपको अपने instagram का पासवर्ड नहीं पता है तो सिंपली आप यूट्यूब पे सर्च कीजिए instagram का पासवर्ड भूल गए तो कैसे पता करें, Dekho Tech Hindi, सिंपली आपको वीडियो मिल जाएगा। सिंपली आप अपने पासवर्ड को भी वहां से जान सकते हैं। और तो आशा करता हूं आपको वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। अगर कहीं भी कोई problem आया होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा।